नमस्कार दोस्तों, मैं प्रिंस सैनी आपका स्वागत करता हूं हमारे चैनल लर्न एंड ग्रो में। आज हम बात करेंगे प्रोजेक्शन ऑफ स्ट्रेट लाइन की एक और प्रॉब्लम के बारे में। तो चलिए क्वेश्चन ले लेते हैं। इस क्वेश्चन में हमें दिया गया है the top view of a 60 M M long line. एक 60 एम एम लॉन्ग लाइन है और उसका जो टॉप व्यू है, अगर हम उसको मेजर करते हैं, मापते हैं, तो वो हमें 45 एम एम मिलता है। सीधा सा मतलब है कि जो 60 एम एम लॉन्ग लाइन है, अगर उसका फ्रंट व्यू देखें तो वो किसी एंगल पर होगा, उसी के कारण से जो टॉप व्यू बनेगा तो वो छोटा बनेगा, तो इसलिए 45 एम एम का ये हमें मिलेगा। तो फ्रंट व्यू के अंदर इसका मतलब ये जो 60 एम एम लॉन्ग लाइन है उसकी ट्रू लेंथ दिखेगी, और टॉप व्यू के अंदर जब हम ट्रू लेंथ से जो लाइंस खींचेंगे तो स्ट्रेट लाइन मिलेगी, तो वहाँ पर इसलिए ये कम हमें मेजरमेंट इसकी कम आएगी, ये कम दिखेगा। The line is in the VP, अब जो लाइन है वो वीपी में है। Its one end is 15 mm above the HP, draw its projection. तो हम यहाँ पर जो फर्स्ट एंगल प्रोजेक्शन के अंदर ही इसको बनाएंगे। अब लाइन जो है वीपी में है, सीधी सी बात है कि जैसा हमने कहा कि जो फ्रंट व्यू है उसके अंदर ट्रू लेंथ हमें दिखाई देगी, तो वीपी के अंदर है और हॉरिजॉन्टल प्लेन से, अब यहाँ पर देखिए ये वर्टिकल प्लेन है, वीपी है, और ये हॉरिजॉन्टल प्लेन है। अब इससे ये कितने ऊपर है, अगर हम यहाँ पर बात करें तो हमें दी गई है 15 एम एम ऊपर है। तो इस तरह की लाइन होगी वीपी के अंदर। ये एंड ए ले लें, ये एंड बी ले लें, एक एंड जो है 15 एम एम ऊपर है। इसकी प्रोजेक्शन ड्रा करनी है। अब देखिए जब हम इसको देखेंगे यहाँ से फ्रंट से देखेंगे तो ये वीपी के अंदर तो हमें यहीं पर मिलेगा front view A dash B dash, और जो इसकी पूरी लेंथ है यानी कि ट्रू लेंथ जो है 60 एम एम यहीं पर दिखेगी। और जब हम इसकी प्रोजेक्शंस जो है हॉरिजॉन्टल प्लेन पर यानी कि ऊपर से देखेंगे, टॉप व्यू देखेंगे, इसकी इन पॉइंट्स की प्रोजेक्शन नीचे गिराएंगे तो ये रेफरेंस लाइन पर आकर मिलती हैं। यहाँ पर हमें एक स्ट्रेट लाइन मिलेगी और ये क्या होगा हमारा टॉप व्यू ए बी, और इसकी मेजरमेंट कितनी होगी 45 एम एम। तो ये जो होगी हमारे पास 45 एम एम की होगी। चलिए यहाँ पर एक रेफरेंस लाइन लगा लेते हैं। ये हमने रेफरेंस लाइन लगा ली, ये है हमारे पास X Y reference line, X Y. और उसके बाद यहाँ पर सबसे पहले अब इसी रेफरेंस लाइन पर अब देखिए आपको फ्रंट व्यू भी पता चल गया, टॉप व्यू भी पता चल गया। सबसे पहले आप यहाँ टॉप व्यू बना लें जो कि 45 एम एम का है, उसकी मेजरमेंट है हमारे पास। तो यहाँ पर हम सबसे पहले टॉप व्यू बना लेते हैं। ये जो टॉप व्यू होगा हमारा, ये पॉइंट हो गया ए और ये पॉइंट हो गया बी, और इसकी जो मेजरमेंट है वो कितनी होगी हमारे पास 45 एम एम। तो हमने ये बना लिया 45 एम एम का, यानी कि ये जो स्ट्रेट लाइन है ए से बी जो है आप प्रकार खोल सकते हैं स्केल के साथ, 45 एम एम का ये टॉप व्यू बन जाएगा।
अब इस एंड ए से ऊपर 15 एम mm हमें ये फ्रंट व्यू का जो एक पॉइंट है मिलेगा, यानी कि यहाँ से 15 एम mm ऊपर हमें एक पॉइंट मिल जाएगा। ये जो पॉइंट होगा ये क्या होगा हमारे पास, ये होगा ए डैश। अब हमें क्या करना है, बी पॉइंट से भी ऊपर प्रोजेक्शन ले लेनी है। बी पॉइंट से भी ऊपर प्रोजेक्शन ले लेंगे और इस ए डैश पॉइंट पर प्रकार को रखेंगे और कितनी खोलेंगे उसको, 60 एम एम लॉन्ग खोलेंगे और यहाँ पर एक आर्क कट कर लेंगे। तो 60 एम एम लॉन्ग खोलकर एक आर्क कट हो जाएगी। तो यहाँ से हम उसको, यानी कि इस लाइन पर वो कट करनी चाहिए 60 एम एम जो लॉन्ग होगी आर्क, फिर यहाँ से हम उस पॉइंट को मिला देंगे। अब ये जो बनेगा, ये जो पॉइंट हमें मिलेगा ये बन जाएगा बी डैश। तो यहाँ पर ये ट्रू लेंथ हमें दिखाई देगी, यानी कि ये जो है 60 एम एम लॉन्ग हमें लाइन दिखाई देगी और ये टॉप व्यू के अंदर जो मेजरमेंट थी ये 45 एम एम है। तो इस तरह से इसकी प्रोजेक्शन हम ड्रा कर सकते हैं। अगर हम इसकी इंक्लिनेशन मापना चाहें तो इस पॉइंट से जो है हम ये जो इंक्लिनेशन है इसकी माप सकते हैं, ये जो एंगल है यहाँ पर वो भी हम निकाल सकते हैं। तो इस तरह से इस क्वेश्चन को हम सोल्व करेंगे। बस आपको पहले तो इस तरह से थ्री डी के अंदर इसको सोल्व करने की कोशिश करनी है और फिर जो है आसानी से आप यहाँ पर इसको बना सकते हैं। तो थैंक यू वीडियो देखने के लिए और इसी तरह की वीडियोस के लिए आप हमारे चैनल लर्न एंड ग्रो पे हमें सब्सक्राइब कर सकते हैं। धन्यवाद।